नमस्कार में अन्शोर आप देख रहे हैं M4U News मोदीनगर के आदर्शनगर में कल कुछ समाजिक तत्व द्वारा महिलाओं से अभधरता करते हुए गाड़ी का शीशा तोड़ कर पत्थाव कर दिया गया आपको बताते चले कि आदर्शनगर से सटा हुआ कि द्वाई नगर निवासी कुछ समाजिक तत्व आदर्शनगर की गेट पर खड़े हो जाते हैं और चरस गांजे का नशा करते हैं खेतर की लड़कियों को आते जाते समय छेड़ खानी भी करते हैं अपको बताते चले कि आदर्शनगर से सटा हुआ कि द्वाई नगर निवासी कुछ समाजिक तत्व आदर्शनगर की गेट पर खड़े हो जाते हैं और चरस गांजे का नशा करते हैं खेतर की लड़कियों को आते जाते समय छेड़ खानी भी करते हैं जिससे आदर्शनगर में नहने वाले लोगों में एक भय व्याप्त हो गया शेतर के कुछ लोगों ने उन असमाजिक तत्वों को रोकने की कोशिश भी की लेकिन उन लोगों ने वीतिरात पत्राव करते हुए गाड़ियों के शीशे भी तोड़ाले आदर्शनगर के निवासियों ने अपने घर के बाहर एक कागज चस्पा किया है जिस पर लिखा है ये मकान विकाओ है जिसको देखकर लगता है कि इन ऐसमाजिक तत्वों के डर से यहां के लोग मौदिनगर से पलायन करने को तयार है शेतरवासियों का ये भी कहना है कि जब बीती रात पत्राव करके गाड़ी के शिशे तोड़े गए तो मौके पर खड़ी पुलिस की गाड़ी ये तमाशा देखती रही जब शेतरवासियों ने पुलिस से इन लोगों को पकड़ने के लिए कहा तो पुलिस ने कहते हुए पला जहार दिया कि थाने जाओ, रिपोर्ट दर्ज कराओ, उसके बाद ही कारवाई करेंगे पुलिस के सरवये से नाराज, शेतरवासि, हिंदू, युवावाहिनी के पूर्व नगर अध्यक्त, नीरज शर्मा के पास पहुँचे और सारे मामले की जानगारी से अवगत कराया मौकेबर भाजबा की जलाध्यक्ष दिनेश सिंगल भी पहुँचे और प्रशासन से बात की दिनेश सिंगल ने कहा कि आरोपियों को किसी भी सुरत में बक्षा नहीं जाएगा वही हिंदू युवावाहिनी के जलाध्यक्ष आयूश त्यागी भी आदर्श नगर पहुँचे और क्षेतर वास्यो को आशवासन दिया और कहा कि हिंदू युवावाहिनी आपके साथ है आपको डरने के कोई जरूरत नहीं है आरोपियों को सज़ा दिल्वा कर ही रहेंगे वहीं पूर्वनगर अध्यक्ष हिंदू युवा वाहिनी निरज शर्मा ने कहा कि ये फ्रकरण पिछले कई दिनों से चल रहा है क्षेतर में मा बहन बेटियों का निकलना दुश्वार हो गया है लेकिन अबोर बरदाश्ट नहीं करेंगे अपराधी बचे का नहीं कोई भी अपराधी जो भी होगा वो बचे दानि हमने पुल्री इसस्पेक्टर से भी बात कर लिये को की इन्चारं से हूए और शक्त लयज में बात कर ली है मभी कहीं बैठना था एपै लिए ज निरंकुज में नहीं होने देंगे जो अपरादी है वो अपरादी पकड़ा जाएगा जो आदर्स नगर में मामला देखने में आया है संपर्ता की ताका उसमें अब क्या कहने चाहिएंगे परसो रात मुझे हिंदुई वहाहिनी के कारे करता हुद वारा सूचना मिली कि यहां कुछ ऐसमाजिक तत्वों ने घर के आसपास गाड़ी तोड़ी है गाली गलोच महिलाओं के साथ अभड़ता वहवार क्या है तो कल मैं सूचना पाकर यहां आया और S.A.C.O. साब से मैंने बात की उसके बात कारवाई हुई आज साम के समय S.P.R.A. S.P. दयाद आरे हैं निरिक्षान करने के लिए S.P. साब से मैं माध्यक सा अनुरोथ करता हूँ S.P. साब भी खुद आके निरिक्षान करें अपने आस पास के लेटिश्ट खबरे देखने के लिए हमारे चैनल M4U News को लाइक वा सब्सक्राइब करना न भूले साथी बेल का आइकन दबाएं जिससे आपको सभी निउस टाइम पर विले आप अपने सुझाओ हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं